किस्त नंबर सताईस। अनिल लॉन में खड़ा फूलों की सजावट करवाता हुआ मुलाजमों को हिदायत दे रहा था। अचानक दुरान पर निगाह पड़ी, वो सिगरेट जला रहा था। मुस्कुराता हुआ उसकी तरफ बढ़ा।
दौरान अब कैसा लग रहा है सब? जैसिका बता रही थी, केक में तीन रिंग इस्तेमाल हुए हैं। उसके मुताबिक मैंने एक फूल का और इजाफा किया है।
पुरजोश लहजे में वो उसे सजावट और केक का बताता। लंबे लंबे डाक भरता उस तक पहुंचा। दुरान के कोई जवाब न देने और धुआं धुआं होते चेहरे को महसूस करते हुए वो मुस्कुराहट को संजीदगी में बदलता उसके और करीब हुआ।
क्या हुआ? खैरियत तो है, परेशान क्यों लग रहे हो? वो आज रात मैं और जवेरिया सबके सामने झगड़ा करेंगे, तुम सिचुएशन संभाल लेना सारी।
मुश्किल बात मुकम्मल की और मुंह खोलकर ऐसी सांस ली जैसे कोई तकलीफ़ को बर्दाश्त करे। अनिल ने बागौर उसके चेहरे को जांचा।
मतलब मैं समझा नहीं, क्यों झगड़ा करोगे तुम दोनों? बस उसे मेरी कैद से आज़ाद करने का वक्त आ गया है।
सिगरेट का धुआं हवा में उड़ाया। धुएं के मरगोले के पीछे दुरान की नम होती आंखें अनिल की जांची निगाहों से किसी सूरत मुखफ़ी नहीं रह सकी। उससे रोना चाहिए। जवेरिया के कई अल्फाज अनिल के जहन में गूंजे। वो अपने सामने खड़े दुरान की आंखों में ज़िंदगी में पहली बार नमी का एहसास देख रहा था। तड़प कर उसके करीब हुआ।
दौरान कम अज़ कम यहाँ इस रिश्ते में तो खुद को तकलीफ़ मत दे यार।
अनिल की बात पर वो जो आधी सिगरेट को ज़मीन पर फेंक कर उसे पाँव से मसल रहा था, सर मज़ीद झुका लिया। उठाता भी कैसे? अनिल आंसुओं से भरी आंखें देख लेता।
दौरान सुन रहा है, ऊपर देख यार।
वो कंधे झंझोड़ रहा था।
अरे यार मत कर इतना जुल्म खुद पर, क्यों कर रहा है ऐसा? क्या बकवास करते जा रहे हो? क्या कर रहा हूँ मैं? कौन सा जुल्म?
गुस्से से सुर्ख होता चेहरा झटके से ऊपर उठाया। आंखें मुतवर्रम थीं, लब सख्ती से भींचे हुए थे।
मोहब्बत करने लगे हो जावेरिया से, और थप्पड़ मारूंगा अगर अब की बार ये कहा कि नहीं करते हो।
अनिल बन चुका था वो जो हर दफ़ा उसकी मोहब्बत में बन जाता था, उसका हर रिश्ता। दुरान ने चंद लम्हे अनिल की नम होती आंखें देखी, फिर सरद से रुख दूसरी तरफ मोड़ लिया। चंद सेकंड की खामोशी थी।
उसको देखकर दिल को सुकून मिलने लगा है। कहीं भी हूँ उसका ख्याल आता है बार बार। वो हर वक्त हवासों पर, जहन पर सवार रहती है। पास आती है तो पूरे वजूद में अजीब सी मीठी सनसनी धोने लगती है। उसे छूने की, पास जाने की ख्वाहिश दिल में मचलने लगती है।
वो कोई लहजे में मुतवातर बोल रहा था और अनिल उसके बिल्कुल पीछे खड़ा था।
मेरा दिल शिद्दत से यह ख्वाहिश करने लगा है कि वो मेरे पास रहे हमेशा, मुझसे बहुत बातें करे, मुस्कुराए, हुक्म चलाए, मोहब्बत जताए, ख्याल रखे। अगर इन सब एहसासात को मोहब्बत कहते हैं तो हाँ, तुम ठीक कह रहे हो, मुझे उससे मोहब्बत हो गई है।
वो हर बार की तरह अपने दिल की हर बात उसके सामने खोल कर रख चुका था।
तो फिर उसे छोड़ क्यों रहे हो?
अनिल ने बाजू पकड़कर दुरान का रुख ज़बरदस्ती अपनी तरफ मोड़ा।
सिर्फ मेरे मोहब्बत करने से क्या होगा?
इस सजाया फीकी सी मुस्कुराहट थी।
मतलब?
अनिल ने हैरानगी से आबरू उचकाए।
मतलब ये कि वो मेरी कैद से रिहाई चाहती है।
फीकी सी मुस्कुराहट और गहरी की, जिसके पीछे दर्द छुपा था। अनिल अब की बार कुछ नहीं बोल पाया। उसके चेहरे और आंखों से झलकती उसके दिल की तकलीफ, उसकी मोहब्बत और जवेरिया के बेअतनाई की गवाह थी।
कल वकील को डाइवोर्स पेपर के लिए कह देना, बस चंद दिन और, मैं उसे और तकलीफ में नहीं देख सकता।
आहिस्तगी से कहा और कदम पोर्च की तरफ बढ़ा दिए। सूरज मुकम्मल डूब चुका था और दुरांग विलास के लॉन में जगमगाती रोशनियाँ सजावट के हुस्न को और दोबाला कर रही थीं। सफ़ेद, हल्के जर्द और हल्के गुलाबी रंग के फूलों की सजावट आंखों को खीरा कर देने की हद तक हसीन लग रही थी। कमरे में छाई खामोशी उसके वजूद में छाई खामोशी से कम थी। ड्रेसिंग रूम की बाईं जानिब पूरी दीवार में नस्ब आईने के सामने जामनी जोड़े में मलबूस वो किसी मुजस्सिम की तरह बैठी थी। बिल्कुल पास खड़ी मेकअप आर्टिस्ट रात की तकरीब के लिए उसके चेहरे पर संघार करने में मसरूफ़ थी। आप मुझे आज़ाद कब कर रहे हैं? बिना मकसद कब तक कैद में रहना होगा मुझे यहाँ?
बहुत जल्द।
दिल में एक दर्द की लहर फिर से उठी। आंखों में नमी का एहसास होने लगा। इससे पहले कि आंसू छलक जाता, वो सरहद से लड़की का हाथ पीछे करते हुए सीधी हुई। एक मिनट। लड़की हाथ में पकड़े ब्रश को लेकर हैरत से सीधी हुई, जबकि वो अब आगे होकर ड्रेसिंग मेज़ पर से टिश्यू उठाए नम होती आंखों के आंसू उसमें जज्ब कर रही थी। मैम, सब ठीक है? मेकअप आर्टिस्ट उसके बार बार आंखें पोंछने पर परेशान होकर पूछ रही थी, क्योंकि वो ये अमल तीसरी बार दोहरा रही थी। जवेरिया ने ज़बरदस्ती मुस्कुराहट को चेहरे पर सजाकर सर अस्वात में हिलाया। जी, अगर आप कुछ देर रेस्ट करना चाह रही हैं तो मैं रुक जाती हूँ, कोई मसला नहीं। वो मुलायम लहजे में कहते हुए पीछे हुई। जवेरिया का यूं बार बार नम होती आंखों को पोंछना और उतरा सा चेहरा उससे मुखफ़ी नहीं था। नहीं, मैं ठीक हूँ। पार्टी शुरू होने वाली है, मुझे देर हो जाएगी। प्लीज़ आप अपना काम करें। ओके मैम। वो सरासीमगी में सर हिलाती फिर से जवेरिया के चेहरे पर झुक गई। क्यों दिल इतना कमज़ोर हो रहा है? मुझे कमज़ोर नहीं होना अल्लाह। ए अल्लाह, ए मेरे खुदा, मुझे मजबूत कर दे। मैं इस दिल के हाथों मजबूर होकर कमज़ोर नहीं पड़ना चाहती। एक दफ़ा बात तो कर ले उससे, क्या पता वो तलाक ना दे। दिल की बाज़गश्त ने कानों तक सफ़र किया तो ज़हन फ़ौरन चौकन्ना हुआ। नहीं, बिल्कुल नहीं। वो सोचेगा नहीं कि मैं क्यों नहीं ले रही तलाक। ज़हन ने फ़ौरन दिल को सरज़निश किया। मुझे दिल कड़ा करना है। क्या हुआ वो नहीं, क्या हुआ उसका नाम नहीं। दिल ने सिर्फ उससे मोहब्बत की है और उसी से करता रहेगा। मैं कभी शादी नहीं करूँगी। आंखें फिर से डुबडुबा गई, लेकिन दिल ने फैसला कर लिया था। अब की बार उसने आंसू अंदर उंडेल लिए।
लाहौर स्टेशन की पटरी पर चलने को तैयार खड़ी ट्रेन सीटी बजा रही थी, जिसकी आवाज़ गिर्दो नवाह के इलाकों में साफ गूंज रही थी। उन्हीं तंग गलियों में मौजूद अहमद बेग का ये छोटा सा घर और उस घर में इस वक्त शाम की चाय का वक्त था। बरामदे का पंखा पूरी रफ्तार से चल रहा था। पंखे के बिल्कुल नीचे रखी कुर्सी पर दुरान सर झुकाए किताब के मुताले में मगन था। वो सीधा से सफ़ेद ड्रेस शर्ट के नीचे जीन्स पहने आस्तीन को कोहनियों तक मोड़े वो किताब पढ़ने में मखू था और किचन में बर्तनों के बजने की आवाज़ें अहमद साहब की किचन में मौजूदगी की निशानदही कर रही थीं। लाहौर आए उसे एक साल छः माह हो चुके थे। इस सारे अरसे में वो ना सिर्फ कुरान हिफ्ज़ कर चुका था, बल्कि तजवीद और तलावत भी सीख चुका था। स्टेशन के करीब एक जिम में नौकरी भी मिल गई थी और अहमद साहब के घर में एक कमरा और तीन वक्त का खाना, बस यही अब उसका मरकज़ था।
वो तुम्हें तलाश कर रहे हैं।
अहमद साहब की आवाज़ पर उसे सर ऊपर उठाया। वो हाथ में अखबार और चाय की ट्रे थामे खड़े थे।
जानता हूँ।
दुरान ने मतवाज़न लहजे में जवाब दिया और फिर लापरवाही से सर किताब पर झुका दिया। असद मलिक ने अखबार में उसकी गुमशुदगी का इश्तिहार दिया था। एक साल और छः माह का अरसा उन लोगों ने इस आस पर गुजार लिया था कि शायद वो खुद लौट आएगा।
क्या रिश्ता है उनसे?
अहमद साहब अखबार को मेज़ पर रखते हुए सामने बैठे और चाय का कप दुरान की तरफ बढ़ा दिया।
लालच का।
चाय का कप थामते कड़वाहट भरे लहजे में जवाब दिया।
लालच के साथ खून का भी तो होगा।
वो धीमे से मुस्कुराए।
नहीं पता।
दुरान ने बेसारी से जवाब दिया, नाक नफरत से चढ़ाए किताब को बंद किया।
देखो, अगर ये सोच रखते हो कि बिना किसी रिश्ते नाते के सारी उम्र गुजार लोगे तो हाँ सही सोच है, गुजार लोगे, लेकिन ये याद रखो, ज़िंदगी गुजारने में और जीने में बहुत फ़र्क है बरखुदार।
अहमद साहब की आवाज़ पर दुरान ने झुका सर ऐसे की सुझाया और उनके चेहरे की तरफ देखा। वो चाय का घूंट भर रहे थे। लबों से कप हटाकर दुरान के चेहरे की तरफ देखा।
ज़िंदगी फ़क गुजारने वाले लोग अल्लाह की इस नेमत की नाशुक्री करते हैं जो हमें सिर्फ एक बार मिलती है।
वो उंगली खड़ी करते हुए वसूख से बोले। दुरान ने नज़रें झुकाई और कप लबों से लगाया।
ज़िंदगी जी जाने का नाम है और ज़िंदगी जीने के लिए हमें रिश्तों को साथ लेकर चलना होता है। खूनी, रूह, दिल और एहसास के रिश्ते।
वो दुरान की आंखों में झांक रहे थे, जो हमेशा की तरह बस सिर्फ उनको सुनने में मसरूफ़ था।
खूनी रिश्ते तुम्हारी माँ, बाप, बहन, भाई और तुम्हारी औलाद। एहसास के रिश्ते तुम्हारे अहबाब, दिल और रूह का रिश्ता, तुम्हारी बीवियाँ। ये सब रिश्ते ज़िंदगी जीना सिखाते हैं। इनसे अलग होकर ज़िंदगी जीना बहुत कठिन है।
वो लब भींचे मुस्कुराए। दुरान ने पुरसोच निगाह उन पर डाली।
अगर इनमें से एक भी रिश्ता तुम्हारे पास है तो लौट जाओ। तुम ज़िंदगी को फ़क गुजार कर ज़ाया कर रहे हो। जब बूढ़े हो जाओगे तो फिर एहसास होगा कि मैंने ज़िंदगी सिर्फ गुजार कर कितनी बड़ी गलती की।
दुरान हैरत से उनकी तरफ देख रहा था और उनकी बातें सुन रहा था। उनकी बातें सुनने के बाद उसे जिस हस्ती का सबसे पहले ख्याल आया था वो अनिल था।
लौट जाओ बेटा, वो इंतज़ार कर रहे हैं।
अहमद साहब की आवाज़ कानों में पड़ रही थी। वो उसे जाने के लिए कह रहे थे। वो सर झुकाए बैठा था। स्याह आसमान पर चमकता चाँद और रोशनियों में धमकता तुरांग विलास का ये लॉन, दोनों की खूबसूरती आज रात होश रुबा थी। जहाँ आसमान में सितारे झिलमिला रहे थे, वहीं दुरांग विलास में भी हॉलीवुड और ड्रामा इंडस्ट्री के बहुत से खूबसूरत सितारे झिलमिला रहे थे। उन्हीं खूबसूरत धमकते चेहरों और रंग बरंग लिबासों में मलबूस सितारों में दुरान हल्के मस्टर्ड बोस्की की कुर्ता शलवार में गहरी भूरी मर्दाना शॉल को गले के गिर्द घुमाए, जहाँ बहुत मुनफरिद लग रहा था, वहाँ अपने इस हुलिये में आज हर निगाह का मरकज़ बना हुआ था। तकरीब अपने उरूज पर थी। ऊँचे सुरों में बजती मौसीकी, कह के बातें सब मगन थे। खाने के बाद बुरहान और सबरीना रिसेप्शन केक काट चुके थे। तुरान जो एक कोने में खड़ा दूसरी सिगरेट ख़त्म कर चुका था, अब जलता आधा सिगरेट मेज़ पर रखी एशट्रे पर रगड़ा और जुवेरिया की तलाश में निगाहें दौड़ाई। वो तकरीब में मौजूद थी, इसका एहसास उसके लॉन में कदम रखते साथ ही हो गया था, लेकिन उससे तब से लेकर अब तक एक निगाह भी जुवेरिया पर नहीं डाली थी। आज उस पर निगाह डालना उसकी कैद में रिहाई की रुकावट बन सकता था। पूरे लॉन में घूमती निगाहें उसके वजूद पर आकर थमी तो दिल ज़ोर से धड़का। गहरे जामनी कमीज़ और कैपरी में मलबूस हमरंग भारी भरकम दुपट्टा एक कंधे पर टिकाए वो सबरीना के साथ बातों में मगन थी। बालों को सीधा करने के बाद एक तरफ मांग को बल डालकर कंधे पर गिराए वो बार बार दूसरे कंधे पर मौजूद दुपट्टे को संभाल रही थी। दुरान ने गहरी सांस खारिज की, ऐसे जैसे कोई दिल के अंदर उठती हसरत को दबाए। कदम आहिस्ते से उसकी तरफ बढ़ाए। बज़ाहिर तो वो सबरीना से बातों में मगन थी, लेकिन दिल उस आने वाले लम्हे के खौफ से लरज़ रहा था। और फिर जैसे ही दुरान को अपनी तरफ आता देखा, गला खुश्क होने लगा। अल्लाह मुझे साबित कदम रखना, मुझे मजबूत रखना।
जवेरिया, बात सुनो।
चंद सेकंड्स के बाद वो उसके और सबरीना के पास खड़ा उसे रोब से बुला रहा था। आंखें उठाकर सबसे उसकी तरफ देखा, फिर दुपट्टे को कंधे पर संभालती हुई उस तक आई। जैसे उसके करीब पहुंची, तुरान आगे चल दिया और वो मुतवाज़िन कदम उठाती उसकी तकलीद कर रही थी। कुछ दूर कैमरों के पास जाकर वो रुका और फिर पलटा। जवेरिया ने अटकी सांस बामुश्किल बहाल की।
मैं झगड़े की शुरुआत करूँगा, फिर तुम साथ देना, ओके?
आहिस्तगी से करीब होकर कहा। वो सबसे सही ला गई। दिल में भरती घुटन और गले में अटकता आंसुओं का गोला। वो सबकी रस्सी को थामे हुए थी।
बकवास बंद करो अपनी।
दुरान की रोबदार गूंज से इर्द गिर्द कितने ही लोग एक साथ मुतवज्जा हुए। वो गुस्से से सुर्ख होता चेहरा लिए जवेरिया के सामने खड़ा था। जवेरिया ने चेहरा उसकी तरफ उठाया।
इतने दिन से तुम्हें बार बार एक ही बात समझा रहा हूँ, तुम्हें वो समझ नहीं आ रही।
दुरान की अगली धाड़ पर जहाँ सारे कैमरे उसकी तरफ घूमे थे, वहाँ लॉन में सकता छा गया था। जवेरिया की आवाज़ घुट गई थी, दिल में धुआं भर गया था और आंखें बस नमकीन पानी से भरने ही वाली थी।
दुरान, क्या कर रहे हो? पागल हो गए हो क्या?
असवद मलिक एकदम से आगे बढ़े और करीब आते ही दुरान के कंधे को थामा।
आप चुप रहें। इस लड़की ने मेरा जीना हराम कर दिया है। जब से हमारी शादी हुई है एक दिन भी सुकून का नहीं गुजारा मैंने।
दुरान ने खूनख्वार निगाह जवेरिया के झुके सर पर गाड़ते हुए गुर्राते हुए कहा। चारों तरफ दबी दबी सरगोशियाँ होने लगी थी।
दुरान क्या कर रहे हो? जवेरिया बेटा अंदर जाओ।
असद मलिक ने दुरान का बाजू थामा और जवेरिया को अंदर जाने का इशारा किया।
नहीं जाएगी ये अंदर।
दुरान ने एक झटके से बाजू छुड़वाया और जवेरिया को दोनों कंधों से थाम कर करीब किया।
क्या मसला है? तुम कुछ बोल क्यों नहीं रही हो?
दुरान ने उसके कान में आहिस्तगी से कहा और एक झटका देकर अपने सामने किया। जैसे ही झटका मिला, जवेरिया की आंखों में अटके आंसू एकदम से लुढ़क कर गाल पर गिरे। उसके चेहरे पर निगाह जाते ही वो जो अदाकारी की जोर दिखा रहा था एकदम से साकिन हो गया। वो रो रही थी, आंसू मतवातर गाल पर बह रहे थे। वो उसकी धड़कन में जो बसने लगी थी, वो उसके सामने खड़ी आंसू बहा रही थी। दुरान ने उसके बाजू को थाम कर एक झटका दिया और सीने से लगाकर बाजू में भींच लिया। सब कुछ घड़ी भर में ही थम गया। वक्त जो भाग रहा था अब धीरे से रखने लगा। रूह जो पल पल बिखर रही थी सिमट गई। दुरान की मजबूत बाहों के आसार में वो हैरत से तंग पूरी आंखें खोले खड़ी थी। गाल उसके सीने से ऊपर उसके मजबूत कंधे से लगा था और धड़कनें अपनी रफ्तार कम कर चुकी थीं, अपनी रफ्तार कम चुकी थी। बेयकीनी, बेख्तियारी, एक ख्वाब जैसा एहसास, एक तिलिस्म के सहर में जकड़े लम्हे जैसा एहसास, एक नाकाबिले यकीन ख्वाब जिसके टूट जाने का खौफ हो, मगर ये ख्वाब नहीं था। दुरान का सांस लेना, उसके दिल का धड़कना, उसका लम्स, उसकी खुशबू, वो सब महसूस कर रही थी। ये वो लम्हा था जब वो खुद से किया हर वादा भूले एक रवायती औरत का रूप धार गई। वो औरत जिसको खुदा ने मोहब्बत की मिट्टी से सींचा और नरम दिल उसके सीने में रख दिया। वो बहुत मजबूत बनकर यहाँ आए तक आई, मगर दिल ऐन वक्त पर बगावत कर गया, दगा दे गया। हाँ, ये सच था कि दुरान से उसकी लाजवाल मोहब्बत का एतराफ़ मुश्किल था, अपने सालों के इंतज़ार का इकरार मुश्किल था, लेकिन दिल कहाँ दिमाग की सुनता है, ख़ास तौर पर तब जब वो खुद सर हो जाए। सामने खड़ा वो शख्स उसकी दस्तरस में होकर भी उसकी सोच से कहीं ऊंचा था। दुरान को ये बावर करवाने के लिए कि वो वैसी नहीं है जैसा वो उसे समझ रहा है, उसने खुद पर, दिल पर, जज्बात पर हज़ारों बंद बांध लिए थे। बरसों से उसकी एक मुलाकात की यादों के सहारे जीने वाली ने ये बेपनाह मोहब्बत अपने अंदर ऐसे छुपा ली थी कि वो खुद अब इस बात से इनकारी थी कि उसे दुरान से मोहब्बत है। इंसान चाहे खुद से बहुत मजबूत बन जाए, पुरअज़्म होकर अपने फैसलों पर डट जाए, लेकिन उसके दिल का हर राज, हर भेद वो जानता है जिसके पास सब इख्तियारात हैं। इंसान के मजबूत बनने से कुछ नहीं होता, वो जब चाहे किसी को भी किसी लम्हे कमज़ोर कर दे। वो मालिक है कुल कायनात का और इस वक्त भी जो कुछ हुआ वो उन दोनों के अख्तियार में नहीं था। ये सब तो उसके अख्तियार में था जो अरश पर जोड़े बनाता है। तुम नहीं जान सकती कि दुनिया में अनगिनत चलते फिरते वजूद में से किस वजूद की पस्ती से ली गई मिट्टी से तुम्हें सींचा गया है। तुम्हें कैसे, कब और क्यों कर तुम्हारे उस मिजाजी खुदा से मिलना है। इस सब की खबर तुम्हें नहीं, उस ज़ात को है जिसने कायनात के इस निज़ाम को चला रखा है। तुम चाहे इस नाजुक दिल के साथ मज़बूत बनते हुए हज़ार नफ़ी करो उस ज़ात की जिसके वजूद से ली गई मिट्टी से तुम्हारा वजूद इस दुनिया में आया है। लेकिन अगर तुम सच्ची औरत हो जिसका दिल नर्म और हसास है जैसा अल्लाह चाहता है, तो तुम कभी अपने उस जोड़ के वजूद से मुनकिर नहीं हो सकती। तुम उसी में से सींची हो, तुम्हें उसी से मिलना है। वो तुम्हारी तकमील है और यही वो निज़ाम है जो इस पाक ज़ात ने तश्कील दिया है। आदम और हवा से चला ये सिलसिला अज़ल से है, अबद तक रहेगा। दुनिया में हर वजूद को जोड़ों की सूरत में पैदा किया गया है। उनका मिलन लाजिम है। कब, कहाँ, कैसे, क्यों कर, किस वक्त, ये सब वो जानता है जिसने इस निज़ाम को तश्कील दिया और वो अल्लाह है। तुम्हें अलग करना है या इस जोड़ी को अब्दी बनाकर जन्नत में तुम्हें उसके तख्त की मलका बनाना है, सिर्फ वो जानता है। दुरान ने जिस लम्हे उसे खुद से लगाया वो एक ऐसे पुतले की मानिंद थी जिसकी जान के आखिरी पल सामने खड़े उस जादूगर की मुट्ठी में थे। वो ढह जाती अगर दुरान उसे खुद में समेट न लेता। जैसे ही हवास बहाल हुए उसका पूरा वजूद दिल बनकर धड़का। दुरान का उसके गिर्द बांधा बाहों का यह हिसार वैसा नहीं था जैसा अदाकारी में हुआ करता था। वो तो उसे खुद में समेट कर अपनी धड़कनों से उसकी धड़कनों को छू रहा था। बिल्कुल खामोश, उसे खुद से लगाए वो हर बात भूले हुए था। इर्द गिर्द खड़े लोग जो कुछ देर पहले दुरान के यूं बरहम होने पर मायनी खेज़ सरगोशियाँ कर रहे थे, अब शशर खड़े इस मंज़र को ताक रहे थे। अनगिनत कैमरे जो एक सनसनीखेज़ खबर के तौर पर इस मंज़र को कैद करने में लगे थे, अब इस दिलफरेब मंज़र को कैमरों में कैद कर रहे थे। जहाँ नफ़रतों से भरे दिल जल कुढ़ गए, वहाँ कुछ लोग इस दिलफरेब मंज़र पर बेइख्तियार मुस्कुरा उठे। कुछ पल पहले दुरान के दहाड़ने पर छाई खामोशी अब शोख सीटियों और तालियों की गूंज में तब्दील हो गई। चारों जानिब से कहकहे और मायनी खेज़ मोहब्बत भरे जुमले गूंज रहे थे।
दुरान मलिक जो अपनी बीवी पर गरजा था, उसकी आंखों से बहता एक आंसू देखकर सब भुला दिया।
वाह, मोहब्बत हो तो ऐसी।
वो जो बेख्तियार ही उसे खुद में समेट गया था, अब होश आने पर एहसास हुआ कि वो तो दुनिया के सामने अपने रिश्ते को कमज़ोर ज़ाहिर करने वाले थे, लेकिन यहाँ तो सब उल्ट हो गया। आहिस्तगी से जवेरिया के गिर्द बंधी बाहों की गिरफ्त ख़त्म की और अलग हुआ और सर झुकाए हुई थी। हैरत, बेयकीनी चेहरे पर अब भी रकम थी। दुरान ने उससे अलग होकर हलचल होते हुए अपनी शॉल दुरुस्त की। तालियाँ पीटते लोगों के मायनी खेज़ जुमलों पर वो होनकों की तरह मुस्कुरा दिया। दुरान की सबसे पहली निगाह मुँह खोले खड़े अनिल पर पड़ी। दुरान के देखते ही उसे कुछ इस तर्ज से देखा जैसे पूछ रहा हो, क्या था ये सब? सब लोग उस बात को मामूली झगड़ा गिरदानते हुए अब फिर से अपनी अपनी बातों में मशगूल हो गए। परेशान अगर थे तो वो दो दिल जो बिन कहे एक दूसरे को बहुत कुछ कह गए। बाज़ औक़ात खामोशी की ज़ुबान आपकी बोलती ज़ुबान से ज़्यादा खूबसूरत होती है। दुरान की खामोशी ने जो कहा उसके वजूद में एक ऐसी ज़िंदगी की लहर दौड़ा गया कि वो खुद हैरान थी। दरद से दिल और वजूद के संग कदम उठाती वो वापस सबरीना के पास आई। जहाँ जहाँ से गुजरी मुख्तलिफ़ आवाज़ें थी जो कानों में पड़ रही थी।
क्या हुआ था? डांट क्यों रहा था? हुआ क्या था? सब खैरियत है ना? दुरान का गुस्सा तो बहुत मशहूर है, लेकिन तुम खुशकिस्मत हो, तुम्हारा एक आंसू नहीं बर्दाश्त हुआ उससे।
इस तरह के हज़ारों जुमले कानों में पड़ रहे थे, लेकिन हकीकत से सब नाआशना थे। वो सामने कुर्सी पर बैठे दुरान को घूर रहा था। रात के तीन बज रहे थे। लॉन में चंद घंटे पहले वाली चहल पहल का नामो निशान तक ना था। लॉन की इस खामोशी में अब सिर्फ दो नफूस मौजूद थे। स्विमिंग पूल के पास लगी सफ़ेद कुर्सियों पर आमने सामने बैठे। दुरान सर के बालों को दोनों हाथों में जकड़े बैठा था और अनिल थोड़ी के नीचे हाथ टिकाए उसे घूर रहा था। असफर मलिक कुछ देर पहले ही उन दोनों के पास से उठ कर गए थे। उनके जाने के बाद अनिल मुकम्मल तौर पर उसकी तरफ मुतवज्जह हुआ, जो परेशान हाल बैठा था।
क्या था ये सब?
अनिल के सवाल पर दुरान ने हाथों में जकड़े बालों को छोड़ा और उसकी तरफ देखा। बाल पल भर में बिखर कर माथा ढक गए। बिला जवाज़ चेहरे पर हाथ फेरा और फिर मसनूई हैरानगी ज़ाहिर की।
क्या सब? वाह, क्या सब? ओ भाई, ये जो हुआ आज तकरीब में, ये सब।
अनिल ने थोड़ी के नीचे रखा हाथ हवा में उठाए तंज़िया कहा।
पूछ तो ऐसे रहे हो जैसे देखा नहीं है कि क्या हुआ। देखा तो है, लेकिन ये सब वो तो नहीं था जो तुमने मुझे कहा था। क्या कहा था मैंने?
बड़े रूप से पूछा।
लो, सुन लो जनाब, वो भी भूल गए कि क्या कहा था मुझे।
अनिल ने मायनी खेज़ लहजे में कहते हुए इस्तिज़ाइया कहकहा लगाया। दुरान ने उस पर से निगाहें हटाए स्विमिंग पूल की लहरें बनाते पानी पर टिका दी।
वो रो रही थी।
वही लहजे में जवाब दिया। गहरी सांस खारिज की, फिर रुख अनिल की तरफ मोड़ा।
मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ।
गंभीर लहजे में अपने कमज़ोर पड़ जाने का एतराफ़ किया। अनिल के चेहरे पर एकदम खुशगवारियत ज़ाहिर हुई।
आई love you.
चहक कर कहता हुआ बतीसी निकाले अब दुरान की तरफ देख रहा था।
सच पूछो तो मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा। मतलब तुम्हें यूं मोहब्बत में देखकर दिल से खुशी हो रही है मुझे।
अनिल की खुशी उसके लहजे से भी झलक रही थी। तुरान के चेहरे पर संजीदगी और इज़्तिराब हनूज़ कायम था।
क्यों है इतना परेशान? कुछ गलत नहीं किया तुमने, सब ठीक था। तुम मोहब्बत करते हो, वो बीवी है तुम्हारी। बात ये नहीं है।
तुरान ने भनवे परेशानी में इकट्ठी की।
उसने कहा कि वो मुझसे इस कैद जैसी ज़िंदगी और कॉन्ट्रैक्ट मैरिज से निजात चाहती है। फिर उसकी आंखों में आंसू क्यों आए? सिंपल, वो झूठ बोल रही थी तुमसे।
अनिल ने बरजास्ता जवाब देकर कंधे उचकाए।
मैं उसकी सोच परख नहीं पाता। वो बहुत बहुत मजबूत आसाब की मालिक है। उसे खुद पर इतना काबू है कि वो अपनी सोच को अपने जहन पर हावी नहीं होने देती। लेकिन कुछ देर पहले उसका रोना समझ से बाहर है। क्या समझ से बाहर है? ओ मेरे भाई, मोहब्बत ऐसे ही घुटनों के बल गिरा देती है। अब अपनी मिसाल ले, क्या था तू और क्या बन गया? क्या बना हूँ?
तुरान ने आईब्रो उचकाए।
जोरों का गुलाम जो अपनी बीवी का एक आंसू भी नहीं देख सकता। बकवास बंद कर। ओ भाई, ये कोई बकवास नहीं, एकदम सच्ची बात है। वो लड़की दुनिया में वाहिद होगी जिसके सामने तुम्हारी सारी अकड़ ख़त्म थी।
अनिल ने बड़े वसूख से बात की और कुर्सी के बाजू पर हाथ मारा।
देखो, ये बिला वजह के होल ख़त्म करो और दिल ने उसे कबूल कर लिया है, अब तुम भी करो।
दुरान ने उसकी बात पर सर हवा में मारा।
कैसे कर लूँ कबूल, जिसको ये तक नहीं पता कि मैं हूँ कौन? खुद में ही उलझा हुआ, उसको खुद में उलझा लूँ। दौरान, तुम वो हो जो हो। मुझे ऐसा लगता है तुमने खुद के गिर्द एक ये हसार बना लिया है। ये हसार, ये अकेलापन, ये खुद पर तुम्हारा जुल्म, ये सब वहीं ख़त्म करेगी। अगर मेरी हकीकत सुनकर वो मुझसे दूर हो गई, देखा नहीं कितनी मजहबी है वो, और मैं एक गुनाह से तश्कील में आया वजूद।
दुरान की पेशानी पर गहरे होते बलों के साथ आवाज़ पर चुपटा कर भी बढ़ रहा था। अनिल ने उसकी बात पर एकदम से कुर्सी से जोड़ी अपनी पुश्त सीधी की और आगे हुआ।
गुनाह से तश्कील में आया वजूद बाज़ाते खुद अपनी तश्कील का जिम्मेदार कैसे हो सकता है? दौरान, तुम इस सोच के साथ जीते रहे तो एक दिन मेरे सिवा तुम्हारा कोई नहीं होगा, और मैं सब हो सकता हूँ लेकिन तुम्हारा खूनी रिश्ता नहीं हो सकता। मुझे उससे मोहब्बत नहीं करनी थी, न खुद कमज़ोर होना था और ना ही उससे करना था।
दुरान ने लब भींचे फिर से चेहरे का रुख दूसरी तरफ घुमाया।
जो कुछ हो जाए उस पर पछताने से अच्छा है कि उसे अपनाया जाए। अगर कुछ बुरा हुआ तो माफ़ी मांग ली जाए, और अगर कुछ अच्छा हुआ तो उसमें खुश हुआ जाए।
अनिल ने बड़े तहम्मुल से ठहर ठहर कर बात मुकम्मल की और अपनी जगह से उठा।
मैं जा रहा हूँ सोने, वो जो मेरे पीछे लगा दी है, सुबह उसके साथ तुम्हारी इन्वेस्टिगेशन भी शुरू करनी है।
अनिल ने एकदम से पेशानी पर शिकन डाले जैसे का जिक्र किया और फिर कुर्सी से उठा।
मेरा ख्याल है यहाँ बैठकर अंदाजे लगाने के बजाय तुम्हें कमरे में जाकर उससे पूछ लेना चाहिए कि क्यों रोई थी तुम, और साथ में उसको भी बताना चाहिए कि तुम्हारे रोने पर मैंने तुम्हें गले क्यों लगाया।
अनिल ने शर्ट दुरुस्त करते हुए मुतवाज़िन लहजे में मशवरा दिया और फिर कदम पोर्च की जानिब बढ़ा दिए।